तो यह आगया है सैमसंग का नया बजट टैबलेट यह है सैमसंग का टैब A9 प्लस मैंने लगबग 20,000 रुपे में 8GB RAM, 128GB स्टोरेज और 5G मॉडल लिया है साथ ही इसका 5000 वाला कभर भी लगबग फ्री में मिल गया वैसे यहां पर एक थोड़ा सा ट्विस्ट हो गया है मैंने मैं और गया था यह ब्लू कलर में लेकिन मेरे पास यह ग्रेफाइट कलर में आया है और ऐसा क्यों यह मैं आगे समझा दें पहले इसे फटा-फट से अन्बॉक्स कर लेते हैं मैं उमीद करती हूं कि इसकी क्वालिटी 20,000 की प्रेस को तो आराम से जस्टिफाई कर पाएग क्लियर लिखा हुआ है गैलक्सी टैब A9 प्लस 5G और इस वार यह स्लिम बॉक्स है तो क्लियर समझ में आ रहा है कि भाई इसमें एडप्टर तो नहीं मिलने वाला यह बॉक्स के पीछे इसकी प्राइज मेंशन है 32999 यह इसमें क्या-क्या मिलेगा एक टैबलेट, डाटा के इजेक्शिन पिन और पुछ मैनुल्स इसकी मैनुफेक्ट्रिंग डेट अक्टूबर 2023 है जो कि अभी रिसेंट ही है तो जल्दी से से अन्बॉक्स कर लेती हूं मैं यहां से इसका सील ओपन कर देती हैं कि काफी अच्छे से प्लोथ पैकिंग में मिलाए यह मैं देख लेते हैं और इसमें इसमें है यह ताइप सी टुटाइप सी डाटाकेबल और सेम एजेक्टर टूल से और कुछ मैनुल्स कि samsung में काफी अच्छे पैक्ट से पैक किया है इसको जुवह काफी अच्छी बात है सबसे बहले इसकी डिजाइन बिल क्वालिटी की बात करो तो यहां इसका बिल्ड अलुमिनियुम का है और यह फिनिश भी ना काफी अच्छी लग रही है और देखने में यह टैप इतना प्रीमियम लग रहा है कि कोई कह ही नहीं सकता कि इतने कम प्राइस पर इतना अच्छा टैप मिला है इसका वेट प्लास्टिक नहीं मैटल जैसे ही फिल हो रहा है इसे प्लास्टिक का इसलिए रखा गया है कि हमको नेटवर क्वालिटी अच्छी मिल सके और यह साइड मैं सैमसंग की ब्रांडिंग भी देखने को मिलें इसके फिजिकल वीव की बात करूं तो इसके राइट साइड में प की का गार पर है यहां इसके लेफ साइड में कीबोड अटेच करने के लिए कीबोड स्लॉट्स भी मिल जाएंगे तो अगर इसके साथ कीबोड भी ले लिया जाए तो इस टैप को एक मिनी लैप्टॉप की तरह भी यूज कर सकते हैं वहीं इसके नीचे एक सिम ट्रे भी है यहां आप एक नैनो सिम और एक माइक्रो एजडी कार यूज कर सकते हैं वह भी वन टीबी तक का और यह तो बहुत अच्छी बात है कि इसमें माइक्रो एजडी कार यूज करके इसके स्टोरेज को वन टीबी तक एक्सटेंग कर सकते हैं और यह एक 5G कंपैडिबल कैब है तो यहां 5G SIM तो आरम से यूज हो जाएगी इसके बैक में 8MP का रेर कैमरा है और इसके फ्रेंट में 5MP की सेल्फी जो किसी भी मीटेंग या ओनलाइन क्लास या किसी भी वीडियो कॉल के लिए काफी है तो बिल्ड एंड डिजाइन क्वालिटी के पॉइंट से यह तक मुझ से पहली चीज दिखाई दिती है वो है इसकी डिस्प्ले यहां 11 इंच की फुल एजडी डिस्प्ले देखने को मिलेगी और यह एक TFT LCD डिस्प्ले है लेकिन इसके क्वालिटी यह बहुत अच्छी है और यह डिस्प्ले 90 हर्स की रिफ्रेश रेट को भी सपोर्ट कर दी है तो यह काफी ब्राइट है तो अगर इस पर कोई भी हम कॉंटेंट वाच करेंगे तो एक्सपिरियंस काफी अच्छा रहेगा यहां अगर यूटूब पर वीडियो वाच करते हैं तो इसकी वीडियो क्वालिटी को 1080p तक ही स्विच कर सकते हैं लेकिन इसकी डिस्प्ले अगर इसकी स्विच क्वालिटी भी काफी अच्छी है अच्छी अच्छी है इसके software की बात करूँ तो यहां Samsung का One UI 5.1.1 मिलता है जो Android 13 पर बेस्ट है इसमें कितने OS अपडेट मिलेंगे यह तो अभी मुझे नहीं पता लेकिन अगर एक फोन के हिसाब से अपडेट मिलें तो इस टैबलेट के लिए बहुत अच्छी बात है यहां Samsung का Dex भी देखने को मिलता है और अगर हम इसे स्विच करें तो इस टैबलेट को हम एक विंडो लैपटॉप की तरह भी यूज कर सकते हैं अब अगर मैं इसके कंट्रोल पैनल को उपन करूँ तो वह उपन ही नहीं होगा क्योंकि फिलाल यह एक लैपटॉप की तरह है तो Samsung के Dex के फीचर से हम नॉर्मल टैबलेट को भी एक विंडो लैपटॉप का लुग दे सकते हैं और यहां मेना अन्बॉक्सिंग के टाइम पर ही बताया था इसमें कीबोड स्लॉट भी है तो अगर कीबोड यूज कर लिए जाए फिर तो एक परफेक लैपटॉप है इसके ही फीचर पे यहां इ आज की रेट में जालतर कंपनीज 20-25 अधर की प्राइस में इसी प्रोसेसर के साथ फोन दे रही है और अगर वो इस टैब में मिल रहा है तो यह बहुत अच्छी बात है बाकि तो मैं इसे अच्छी से चेक करके ही बता पाऊंगी किसका प्रोसेसर कैसा है वैसे प्राइस के पॉइंट से मुझे कुछ याद आया कि वो ट्विस्टों में बताना भूली गई तो ट्विस्ट यह है कि अगर आप लोगों ने मेरा इसे सैमसंग की वेबसाइट से और करने वाला वीडियो देखा हो उसमें मैंने इसका ब्लू कलर और किया था लेकिन मेरे पास यह ग्रे तो मैंने अपना सैमसंग शॉप वाला ओडर कैंसल करके उसे इस स्टोर से बाय कर लिया और इस्टोर में यही कलर अवेलिबल था तो मुझे यह इसी कलर में पर्चेस करना पड़ा तो इस तरीके से यह ग्रेफाइट कलर में मुझे मिला अब अगर इसकी बैटरी की बात कर यहां सिंगल चार्ज में दो से तीन दिन का बैटरी वेकप मिल जाएगा एवेज यूज पर और हैवी यूज पर डेट से दो दिन का बागी तुम्हें से कुछ टेस्ट करके ही बता पाऊंगी यहां इसका टाइप सी पोर्ट यूएसबी टाइप 2.0 है यहां स्प्लीट स् यहां मैंने गैलरी यूटुब और काल टीन एक साथ यूज हो रही है हम इने पौप-अप स्टैल में भी कर सकते हैं और से और से प्लिट स्क्रिन की तरह भी य्ूज कर सकते हैं और यह काफ़ीूसफुल चीज है जो लोग एक साथ काफ़ी चीज यूज करते है उनके लिए यह बहुत यूसफुल रहेगा इसके कैमरा की बात करूँ तो जैसा कि मैंने बताया थे समें 8 Megapixel का रेर कैमरा है और 5 Megapixel का सेल्फी केमरा तो प्राइस के हिसाब से 8 Megapixel की फोटो भी काफी ठीक है जिन्हें आप नॉर्मली यूस कर सकते हैं सेल्फी केमरे की कॉलिटी भी बॉक्सिंग बाकि इसके डीटेल रिव्यू मैं बहुत जल्दी शेयर करूंगी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक यू